चार नंबर भी देखो, चार नंबर भी देख लो। माना y बराबर cos inverse cos x plus sine x by root two दिया। चलिए इसको देखते हैं। Y बराबर cos इनवर्स, मैं यहाँ पे अलग अलग करता हूँ, cos x इंटू में वन बाई रूट टू और प्लस साइन x इंटू में वन बाई रूट टू, ऐसे कर सकता हूँ ना। चलिए y बराबर में cos इनवर्स, यहाँ देखो साइन ए प्लस बी वाले पे भी बना सकते हो और मैं cos ए माइनस बी वाला फॉर्मूला भी सेट कर सकता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि बाहर cos है तो cos में ही ठीक करना ठीक रहेगा। तो यहाँ पे मैं cos पाई बाई फोर लिख देता हूँ और प्लस साइन x इंटू में साइन पाई बाई फोर यहाँ लिख देता हूँ। तो देखो cos A cos B plus sine A sine B किसका फॉर्मूला होता है, तो cos A माइनस बी का। Cos inverse cos x minus cos A minus B का होता है ना जी। तो यहाँ पे a के जगह पे, a के जगह पे आपको पाई बाई फोर लेना होगा, पाई बाई फोर और माइनस का x, ठीक है, समझ रहे ना। तो ये cos A cos B plus sine A sine B, तो cos A माइनस बी का फॉर्मूला आ गया, तो cos A cos इनवर्स हट जाएगा, पाई बाई फोर माइनस में x, तो यहाँ आप डिफ्रेंशिएट कर देंगे विथ रिस्पेक्ट टू x, तो d y by d x इसका जीरो और इस यहाँ माइनस वन, तो माइनस वन आ गया, समझ गए। क्वेश्चन नंबर छः।